Hey guys, welcome back to Lilavati classes. और organization की सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए आज हम अपनी एक नई organization लेकर आए हैं। लास्ट क्लासेस तक हमने कई डिफरेंट डिफरेंट तरीके की organization देखी, जिसमें से कुछ रीजनल organization थी, कुछ ऐसी थी जो इकोनॉमिक organization थी, जैसे कि हमने देखा कि वर्ल्ड लीडिंग इमर्जिंग इकोनॉमीज़ की एक organization हमने देखी, ब्रिक्स की हमने बात करी, वहीं डेवलप्ड इकोनॉमी की एक ग्रुपिंग की हमने देखा। तो आज की जो हमारी organization है वो एक रीजनल organization है। तो जहाँ पर अब मैंने आपको कहा है कि ये रीजनल organization है, तो आपको थोड़ा सा हिंट मिल गया होगा कि ये किसी एक रीजन को रिप्रेजेंट कर रही होगी या किसी एक रीजन से लिंक्ड होगी। तो चलो आज सारे सस्पेंस को खोलते हैं और देखते हैं कि जो BIMSTEC है वो क्या डिनोट करता है, साथ साथ इसमें कौन कौन से members शामिल हैं, ये किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ये जानकर कि BIMSTEC क्या है। चलिए अगर हम BIMSTEC की बात करते हैं, stand for Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, यानी कि यहाँ से आपको ये पता चल गया कि जो बे ऑफ बंगाल रीजन है ये उसको रिप्रेजेंट करता है और ये बेसिकली टेक्निकल और इकोनॉमिक कोऑपरेशन के लिए बनाया गया है। ये एक रीजनल मल्टीलैटरल organization है, यानी कि क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है। साथ साथ अगर हम इसकी बात करें तो जो इसके सदस्य हैं वो कहाँ पर मिलेंगे हमें, बे ऑफ बंगाल के लिटोरल और एडजेसेंट एरियाज में पाए जाएंगे। इसके जो भी members हैं, इसके जो भी सदस्य देश हैं वो हमें कहाँ पर मिलेंगे, जो बंगाल की खाड़ी है उसके तटवर्ती या फिर समीपवर्ती क्षेत्रों में मिलेंगे। यानी कि कुछ सदस्य देश ऐसे होंगे जो बे ऑफ बंगाल से अपनी बाउंड्री लगा रहे होंगे और कुछ ऐसे होंगे जो उससे बे ऑफ बंगाल के पास में ही पाए जाएंगे। वहीं अगर हम इसके मुख्यालय की बात करें तो ये ढाका में है, यानी कि बांग्लादेश में इसका सेक्रेटेरिएट है। और अगर हम BIMSTEC के बारे में जानें तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, BIMSTEC से रिलेटेड दो रीजन आते हैं। जैसे कि हमने अपनी बाकी ऑर्गेनाइजेशंस की बात करी थी जो भी अभी तक हमने देखी हैं, अगर आपने वो सारी ऑर्गेनाइजेशंस नहीं देखी हैं, जो नए व्यूअर्स आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं वो चैनल पर प्लेलिस्ट है international organization के नाम से, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं या फिर आई बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं। जिन्होंने हमारी लास्ट लेक्चर्स देखे हैं organization से, उन्हें पता होगा कि जब हमने asean की बात करी थी तो एक रीजन वो रिप्रेजेंट कर रहा था जिसे हमने साउथ ईस्ट एशिया रीजन कहा था। इसी तरह हमने जी सेवन और ब्रिक्स में देखा था कि कौन कौन से कॉन्टिनेंट से कंट्रीज आई हैं। सिमिलरली अगर हम BIMSTEC की बात करें तो यहाँ पर दो रीजन्स को हमें ध्यान में लेकर चलना पड़ेगा।
BIMSTEC, एक तो बे ऑफ बंगाल ध्यान में रखिए। अब बे ऑफ बंगाल से जो हमारे रीजन्स आते हैं वो दो तरीके के रीजन, एक है साउथ एशिया रीजन, वहीं दूसरा है south east Asia region. Okay, तो एक बार अगर हम बात करें साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया की, तो ये वाला साउथ ईस्ट एशिया का पार्ट हमने asean कंट्रीज़ की जब बात करी थी तब पढ़ लिया था। साउथ एशिया को हम डिटेल में नहीं जाएंगे, जब हम वर्ल्ड मैप की सीरीज़ लेकर आएंगे तब आप इसके बारे में डिटेल से देखिएगा। अभी के लिए बस आप इसकी कंट्रीज़ देख लीजिए। अगर हम साउथ एशिया की बात करते हैं तो इनमें ये सारी कंट्रीज शामिल हैं। ठीक है, मैं आपको नाम बोल देती हूँ, Afghanistan, Pakistan, India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar and Sri Lanka. I hope कि अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि BIMSTEC के लिए हमें जो दो रीजन्स को ध्यान में रखना है वो कौन-कौन से रीजन है, साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया। आगे चलते हैं हम BIMSTEC को लेकर। तो जो BIMSTEC है ये बेसिकली साउथ और साउथ ईस्ट एशिया को जोड़ने का काम करता है, यानी कि दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया को अगर कोई ऐसी संस्था है जो जोड़ती है या कोई ऐसा संगठन जो जोड़ता है वो क्या है, BIMSTEC. वहीं BIMSTEC क्यों बनाया गया है? ये इसलिए बनाया गया है ताकि रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सके, तेजी से आर्थिक विकास हो सके, साथ साथ एक्सेलरेट करें सोशल प्रोग्रेस को और कोलैबोरेशन को बढ़ावा दिया जाए, यानी कि सहयोग को भी बढ़ावा दिया जाए, आर्थिक तेजी से विकास किया जाए और साथ साथ सहयोग को बढ़ावा दिया जाए। वहीं अगर हम इसके सदस्यों की बात करें तो देखो अब आपको पूरा बे ऑफ बंगाल दिख रहा होगा। This is your Bay of Bengal. India से अगर हम ईस्ट में चलेंगे तो हमें क्या मिलेगा, बे ऑफ बंगाल मिलेगा। ये जो members यहाँ पर दिखाए गए हैं यही हैं आपके BIMSTEC. देखो BIMSTEC में जो members हैं ये सेवन members हैं और वहीं BIMSTEC के सेवन members में से जो पांच मेंबर हैं वो उसके साउथ एशिया रीजन के हैं, यानी कि सात सदस्यों में से पांच सदस्य दक्षिण एशिया से आते हैं और बचे हुए दो सदस्य दक्षिण पूर्वी एशिया से आते हैं। और ये सदस्य मिलके जो एक संगठन बनाते हैं उसका नाम क्या दिया गया है, BIMSTEC. चलिए अगर हम इसके सदस्यों को देखें तो इंडिया, ओके, फिर नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका। ये जो पांच सदस्य हैं ये कहाँ से आते हैं भाई, दक्षिण एशिया से। वहीं दक्षिण पूर्वी एशिया से जो इसे मिल रहे हैं वो कौन-कौन से हैं, म्यांमार एंड थाईलैंड। तो I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि BIMSTEC में दो रीजन कैसे शामिल हैं, दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया कैसे शामिल हो रहे हैं। यहाँ पर आपने उसके सदस्य देख लिए हैं। साथ में अगर आप देखें तो एज सच कोई ट्रिक नहीं यहाँ पर मैंने प्रोवाइड की है, लेकिन थोड़ा सा हिंट देना चाहूँगी जिससे आपको थोड़े से इनके नाम पकड़ में आ जाए कि BIMSTEC में कौन-कौन से देश शामिल होते हैं। तो देखिए BIMSTEC से एक organization और निकलती है, that is BBIN। आपने नाम सुना होगा BBIN, which stands for Bangladesh, Bhutan, India and Nepal. Okay, तो तीन चार सदस्य तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे, BIMSTEC से बी बी I N निकाल लेंगे। बचे तीन सदस्यों के लिए म्यांमार, थाईलैंड और श्रीलंका के लिए आप याद कर सकते हैं श्रीमती। ओके, तो पूरा BIMSTEC कैसे याद हो गया? Shrimati B B I N. Shrimati समझिए, श्री का मतलब श्रीलंका से है, माँ का मतलब म्यांमार और ती का मतलब क्या है? थाईलैंड। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि BIMSTEC क्या है भाई? श्रीमती बी बी I N. तो आपको दो ग्रुपिंग भी यहाँ पे आसानी से याद हो जाएंगी। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम बात करें तो BIMSTEC की थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं कि BIMSTEC कैसे बना है। BIMSTEC 1997 में बना एक बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू, ठीक है, एक घोषणा है, बैंकॉक घोषणा के तहत इसे बनाया गया। कब? 1997 में। 1997 में जब ये बना तो इसे चार सदस्यों ने मिलकर बनाया और इसका जो नाम रखा गया वो था बिस्टेक। नाम क्या रखा गया? बिस्टेक। जहां पर बिस्ट क्या डिनोट करता है? बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका और थाईलैंड को। वहीं EC for the economic cooperation. ठीक है, अब ध्यान रखिए यहाँ पे हिस्ट्री बता रहे हैं कि कैसे BIMSTEC पूरा बना है। तो सबसे पहले 1997 में बैंकॉक डिक्लेरेशन से जो संस्था आई सामने वो क्या थी? बिस्टेक। ठीक है, बिस्ट में जिसमें Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic cooperation था। फिर इसी बिस्टेक का नाम बदलकर BIMSTEC कर दिया गया सेम ईयर में 1997 में ही। ठीक है, देखो 1997 में ही दोनों काम हो रहे हैं। पहले इसका नाम क्या था जब ये बना बैंकॉक डिक्लेरेशन से बिस्टेक, और फिर लेटर ऑन उसी साल इसका नाम बदलकर कर दिया गया BIMSTEC जब इसमें म्यांमार शामिल हो गया। तो अब ये क्या बन गया? Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand economic cooperation. लेकिन लेटर ऑन जब इसमें नेपाल और भूटान शामिल हुए 2004 में, तब इसका नाम क्या कर दिया गया? BIMSTEC, यानी कि Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. Okay, तो I hope कि अब समझ में आ गया होगा कि BIMSTEC कैसे बना है। पहले बिस्टेक बना, फिर BIMSTEC बना और लास्ट में BIMSTEC बन गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके उद्देश्यों की, यानी कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, तो देखो ऑब्जेक्टिव ये है कि रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जाए, तेजी से विकास किया जाए, साथ साथ इक्वालिटी और पार्टनरशिप दी जाए, यानी कि सहयोग और समानता की भावना को और बढ़ाया जाए, विकसित किया जाए। साथ साथ एक्टिव कोलैबोरेशन हो और म्यूचुअल असिस्टेंस हो, यानी कि सहयोग भी दिया जाए और पारस्परिक सहायता भी दी जाए मेंबर कंट्रीज़ को। ठीक है, एक दूसरे की मदद भी की जाए डेवलपमेंट करने में और दूसरों को सहयोग भी किया जाए। साथ साथ सिर्फ इकोनॉमिक कोऑपरेशन ही नहीं करना है, सिर्फ आर्थिक सहयोग ही नहीं देना है, साथ साथ किस में देना है? एजुकेशन में भी, साइंस और टेक्नोलॉजी, इन सब में भी क्या देना है? शिक्षा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में भी क्या देना है? बढ़ावा देना है, विकास करना है। इसीलिए पूरा नाम क्या रखा गया? Technical and economic cooperation. Okay, चलिए नेक्स्ट अगर हम इसके प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत की बात करें तो इसके जो सिद्धांत है वो क्या है? सॉवरेन इक्वालिटी, समान संप्रभुता है सबके लिए, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, क्षेत्रीय अखंडता है, पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस, राजनीतिक स्वतंत्रता, वहीं पीसफुल कोएग्जिस्टेंस है, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व, सब लोग एक साथ मिलजुल कर रहेंगे, no interference in internal matters, कोई दूसरा देश किसी दूसरे देश के जो भी आंतरिक मामले हैं उसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेगा, और साथ साथ म्यूचुअल बेनिफिट, मतलब ऐसा काम किया जाए जिससे सबको लाभ हो। तो ये हैं इसके कुछ सिद्धांत। तो आपने सिद्धांत देख लिए, इसके ऑब्जेक्टिव्स देख लिए, ये कैसे बना है ये सब भी देख लिया। अब बात आती है इसके पोटेंशियल की, इसकी क्षमता की, कि क्या ज़रूरत पड़ी कि हमने इसको बनाया और अगर ये बन गया है तो ये क्या-क्या मेजर मेजर रोल्स प्ले कर रहा है। तो अगर हम इसकी बात करें, ये एक ब्रिज की तरह काम करता है साउथ और साउथ ईस्ट एशिया के बीच में, एक सेतु की तरह काम करता है। वहीं ये एक इंट्रा रीजनल कोऑपरेशन है between SAARC and ASEAN members. जो saarc के सदस्य हैं और जो asean के सदस्य हैं उनके बीच में एक प्लेटफॉर्म, एक मंच देता है किसके लिए? इंट्रा रीजनल कोऑपरेशन के लिए, अंतर क्षेत्रीय सहयोग के लिए। क्यों भाई? saarc भी जो मेंबर हैं इसमें भी साउथ एशियन कंट्रीज शामिल है। इसी तरह asean में भी हमने देखा कि साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज शामिल है। अगर आप फुल फॉर्म पर जाएं तो saarc में कौन से सदस्य आते हैं? जो साउथ एशिया के सदस्य हैं। इसी तरह अगर हम asean की बात करेंगे तो वहाँ कौन से आएंगे? नाम में ही है association of South East Asian Nations, ठीक है। तो साउथ एशिया के नेशन और साउथ ईस्ट यानी कि दक्षिण एशिया के सदस्य और दक्षिणी पूर्व एशिया के सदस्य आते हैं इन संस्थाओं में। इनसे कुछ कुछ सदस्यों को ले लिया जाए और दोनों के सदस्यों को अगर मिला दिया जाए तो जो एक संस्था बनती है वो क्या है? BIMSTEC है। तो यानी कि दोनों के जो सदस्य हैं उनके लिए अगर एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है उस तो उसका नाम क्या रखा गया है? BIMSTEC रखा गया है। तो ये एक प्लेटफॉर्म भी देता है किसको? saarc और asean के जो सदस्य हैं उनको एक इंट्रा रीजनल कोऑपरेशन बढ़ाने के लिए क्या देता है? एक मंच भी प्रदान करता है। साथ साथ ये 22% ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन को होल्ड करता है और जितना भी वर्ल्ड में ट्रेड होता है, जितना भी व्यापार होता है विश्व में, उसका एक चौथाई भाग जो है वो कहाँ से होकर गुजरता है? बे ऑफ बंगाल से होकर गुजरता है। क्योंकि अगर किसी को भी पैसिफिक जाना है तो वो कैसे जाएगा? बे ऑफ बंगाल के थ्रू होकर ही जाएगा। या साउथ चाइना सी अगर आपको जाना है, ठीक है, दक्षिणी चीन सागर अगर आपको जाना है, प्रशांत महासागर जाना है, तो आप कहाँ से होकर जाएंगे? बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी से। तो देखिए इसका इंपॉर्टेंस देखो, saarc और asean सदस्यों के बीच में इसकी इतनी इंपॉर्टेंस है, दोनों के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवा रहा है। वहीं पर जो बे है यानी कि जो खाड़ी है उससे एक चौथाई विश्व का व्यापार होता है। ठीक, नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो इसका जो नेक्स्ट पोटेंशियल या इसकी जो नेक्स्ट क्षमता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स। देखो जो BIMSTEC है वो बहुत सारे कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स, बहुत सारी संपर्क परियोजनाएं चला रहा है, जिसमें सबसे पहली आती है कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट। और ये बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में भी पूछी जा चुकी है कि कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट से आप क्या समझते हैं। तो ये जो कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है ये इंडिया और म्यांमार को जोड़ने का काम करता है। आप देख सकते हैं इंडिया बाउंड्री भी लगती है, इंडिया के जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, ठीक है, उत्तरी पूर्वी राज्यों की सीमा किससे लग रही है? म्यांमार से लगती है भारत के उत्तरी पूर्वी राज्यों की सीमा। इंडिया को म्यांमार से जोड़ा जा रहा है सी रूट से भी और लैंड रूट से भी। और इसका जो प्रोजेक्ट का नाम है वो क्या है? कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट। इसके तहत क्या किया जाएगा, जो इंडिया का कोलकाता पोर्ट है उसे म्यांमार के सितवे पोर्ट से जोड़ा जाएगा। तो अब इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है कि कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट कहाँ है या किस किस को जोड़ने का काम कर रहा है, तो सिंपल इंडिया और म्यांमार को जोड़ने का काम कर रहा है। या फिर वो ये भी पूछ सकता है कि कौन से पोर्ट्स को जोड़ा जा रहा है, कोलकाता पोर्ट को किससे जोड़ा जा रहा है, सितवे पोर्ट से जोड़ा जा रहा है। सिंपल वो ये भी पूछ सकता है कि सितवे पोर्ट कहाँ पर है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं ना कैसे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन इससे पूछे जा सकते हैं। साथ साथ अगर हम लैंड रूट की बात करें तो एजवाल से जोड़ा जा रहा है म्यांमार की पलेटवा को। ओके, तो ये मेन पॉइंट है कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट्स के। नेक्स्ट अगर कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट की बात करें तो वो है एशियन ट्राइलेटरल हाईवे। और ये किस किस को जोड़ रहा है? ये इंडिया को थाईलैंड से जोड़ रहा है वाया म्यांमार। देखो कलादान किसको जोड़ रहा है? इंडिया और म्यांमार को जोड़ रहा है लैंड रूट और सी रूट दोनों से। वहीं अगर हम एशियन ट्राइलेटरल हाईवे की बात करें तो हाईवे है तो सिंपल पता चल गया कि लैंड रूट ही होगा। ये किसको जोड़ रहा है? ये इंडिया को थाईलैंड से जोड़ रहा है वाया म्यांमार। म्यांमार होते हुए भारत को थाईलैंड से जोड़ा जा रहा है। और किस किस को जोड़ा जाएगा? भारत के मोरे को जोड़ा जाएगा थाईलैंड के मेसॉट से। ठीक है, इनको ज्वाइन किया जाएगा via Myanmar. Next connectivity project की अगर हम बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये BBIN motor vehicle agreement है। ठीक है, BBIN motor vehicle agreement अभी मैंने बताया भी था कि अगर हम सदस्य देश देखें BIMSTEC के तो उससे एक संस्था निकल के आ जाएगी BBIN। ठीक है, BBIN को अगर आप बात करें तो जैसे क्वाड organization है, ठीक है, जिसमें यूएस, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया आता है, इसी तरह अगर हम साउथ एशिया के क्वाड की बात करें, देखो दक्षिण एशिया के क्वाड की बात करें तो उसमें जो चार देश आते हैं वो क्या हैं? BBIN। तो देखो BBIN भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दक्षिण एशिया का क्वाड कहा जाता है इसे। ओके, तो BBIN मोटर व्हीकल एग्रीमेंट है, यानी कि बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल के थ्रू ये एक एग्रीमेंट किया गया है मोटर व्हीकल, ताकि सीमलेस फ्लो हो सके पैसेंजर और कार्गो ट्रैफिक का। मतलब जो माल का आवागमन है या फिर जो पैसेंजर्स या फिर जो यात्री जा रहे हैं वो आसानी से जा सके। कहाँ कहाँ? बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और इंडिया में। ओके, तो ये तीन मेजर कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स हैं जो BIMSTEC के अंडर में आते हैं। एक बार जल्दी से रिकॉल कीजिए। पहला क्या है? कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट जो इंडिया और म्यांमार को जोड़ रहा है। दूसरा है आपका एशियन ट्राइलेटरल हाईवे जो इंडिया को थाईलैंड से जोड़ेगा वाया म्यांमार। और थर्ड है BBIN मोटर व्हीकल एग्रीमेंट। आगे अगर हम बात करते हैं तो इसके सहयोग के कुछ क्षेत्र हैं, एरियाज ऑफ कोऑपरेशन। जो BIMSTEC है ये 14 एरियाज हैं इसके जहाँ पर ये सहयोग देता है, जैसे कि व्यापार, निवेश, प्रौद्योगिकी, ऊर्जा, परिवहन, संचार, पर्यटन, मत्स्य पालन एंड सो ऑन। तो आप इसे देख सकते हैं। तो I hope कि अब आपको BIMSTEC के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी कि कैसे ये दो मेजर ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, इसके ऑर्गेनाइजेशन से एक सब ऑर्गेनाइजेशन कैसे बनी है और कौन-कौन से कनेक्टिविटी मेजर प्रोजेक्ट्स ये चला रहा है। कोई और ऑर्गेनाइजेशन जिसके बारे में आप कंपाइल इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, आप नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं। Till then take care, good bye.